हेलो बच्चों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। भाई आज की क्लास में हम लोग क्या करेंगे, अतिपरवलय को पढ़ेंगे। अतिपरवलय की परिभाषा, इसकी समीकरणें कैसे बनती हैं, अनुप्रस्थ काट, संयुग्मी अक्ष, केंद्र, शीर्ष, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, उसकी डेफिनेशन से इसको समझेंगे कि अतिपरवलय कब बनता है। तो ये सारी चीज़ें आज की इस क्लास में होने वाली है, यानी कि कुल मिलाकर ये क्लास आपका अतिपरवलय का इंट्रोडक्शन है, उससे आपकी मुलाकात कराएंगे कि जैसे कि हम हर एक बार हर एक एक्सरसाइज से पहले उसका इंट्रोडक्शन करते हैं, तो ऐसी ही है। तो चलिए समझते हैं अतिपरवलय क्या होता है। तो बच्चों देखिए डेफिनेशन क्या है। एक अतिपरवलय तल के उन सभी बिंदुओं का समुच्चय होता है जिनकी तल से दो स्थिर बिंदुओं से दूरी का अंतर अचर होता है। ठीक है, इसका मीन्स ये है कि मान लो मैं इस तल में दो स्थिर बिंदु ले लूं, एक बिंदु मेरा ये है, एक बिंदु ये है मेरा F1 और F2। इन दोनों बिंदुओं से इस तल में स्थित बिंदुओं का समुच्चय, मान लिया मैंने कोई एक बिंदु ये ले लिया यहाँ पे और कोई दूसरा बिंदु मैंने ये ले लिया यहाँ पे। अब इन बिंदुओं का जो अंतर होगा वो अचर होगा, यानी कि F1 को इस बिंदु से मिला देता हूँ मैं P1 से और इसको F2 से, यहाँ से बीच की दूरी, और दूसरा दूसरा बिंदु मैं F1 से दूसरे बिंदु आपको P2 पे मिला दूं और P2 से फिर यहाँ पे F2 के बीच की दूरी, या फिर कोई बिंदु इधर ले लेते हैं किसी तल में, कोई तीसरा बिंदु F3 और F3 को F1 और P3 से मिलाते हैं। तो इनकी जो बीच की दूरी है, इन दूरी का जो अंतर होता है वो हमेशा अचर रहता है। मीन्स इस दूरी और इस दूरी का जो अंतर है, देखिए यहाँ पे जैसे कि फिगर में आपको दिखाई दे रहा है कि F1 P1 minus F2 P1, इन दोनों की जो अंतर है वो उन दोनों की दूरी के अंतर के बराबर होगा। और हम ऐसा कोई भी बिंदु ले ले तो वो हमेशा अंतर हमारा बराबर ही होगा। अगर ऐसा कोई बिंदु है तो इनसे मिलने वाला जो भी हमारा वक्र बनता है इसको हम अतिपरवलय कहते हैं। अब कुछ इसके की पॉइंट है वो समझिए। जो स्थिर बिंदु होते हैं बच्चों, इन स्थिर बिंदु को हम नाभि कहते हैं, जिनको हम F1 और F2 से प्रदर्शित करते हैं। इन नाभि के जो बिल्कुल बीच की दूरी होती है, इन नाभि के बीच का जो बिंदु होता है, इस बिंदु को हम केंद्र कहते हैं। इस केंद्र पर जब हम x बनाते हैं, दूसरा एक्सिस बनाते हैं, ये y अक्ष होता है, ये आपका x axis होता है, इस पर ये हमारा केंद्र बना रहता है। और दोनों जो ये दोनों फोकस होते हैं, इन दोनों फोकस के जो बीच की दूरी होती है, ये दूरी 2c होती है। मीन्स अब यहाँ पे हमारा केंद्र बीच में है तो ये दूरी यहाँ से यहाँ तक कितनी हो जाएगी बच्चों, हमारी c हो जाएगी, और ये दूरी भी हमारी यहाँ से यहाँ तक की c हो जाएगी। इससे हमारा जो नाभि के निर्देशांक है वो निकल के आ जाते हैं। नाभि के नाभि के जो निर्देशांक है हमारे, वो निर्देशांक होते हैं सी कोमा जीरो, क्योंकि ये एक्स अक्ष पर है। और दूसरा जो निर्देशांक होगा नाभि का, वो माइनस सी कोमा जीरो, यानी कि नाभि के निर्देशांक की बात करें तो plus minus c comma zero होता है।
दूसरा, ये जो परवलय जहाँ पे इसको कट करते हैं इसको हम शीर्ष बोलते हैं, और दोनों शीर्ष के बीच की दूरी, दोनों शीर्ष के बीच की जो दूरी है, ये जो बीच की दूरी है, इस बीच की दूरी को दो ए से प्रदर्शित करते हैं। दोनों शीर्ष के बीच की दूरी को हम दो ए से प्रदर्शित करते हैं। मीन्स आपके जो शीर्ष वाला बिंदु है, अब ये दो है तो इसका आधा कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक ए, और ये भी कितना ए। तो शीर्ष बिंदु हमारे होंगे माइनस ए कोमा जीरो और दूसरा बिंदु ए कोमा जीरो। तो मीन्स हमारे जो शीर्ष बिंदु निकल के आते हैं इससे, वो आते हैं plus minus a comma zero जब ये एक्स अक्ष पर होगा। दूसरा होता है हमारा संयुग्मी अक्ष। संयुग्मी अक्ष में क्या होती है कि हम यहाँ से यहाँ तक की दूरी लेते हैं जिसको हम बी कहते हैं। संयुग्मी अक्ष की जो दूरी होती है उसको हम क्या मानते हैं बच्चों, बी मानते हैं। अब हमें क्या करना होता है, संबंध निकालना होता है ए बी और सी में। तो यहाँ पे ए बी सी में जो संबंध आपको मिलता है बच्चों वो ये मिलता है कि जो बी स्क्वायर होता है वो बराबर होता है आपका C square minus A square के, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि आपका सी स्क्वायर बराबर क्या होता है यहाँ पे A square plus B square. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये रिलेशन होता है किसमें, ए बी और सी के बीच में। बात करते हैं अनुप्रस्थ अक्ष की। वो अक्ष, वो एक्सिस जो इसके नाभि से होकर गुजरता है, ये जो एक्सिस होता है नाभि से होकर गुजरता है, इसको हम अनुप्रस्थ अक्ष बोलते हैं। और दूसरा जो इसके केंद्र से होकर गुजरती है इसको संयुग्मी अक्ष बोलते हैं। ठीक है, अब ये हम आपको समझ में आ गया अतिपरवलय क्या होता है। अब बात करते हैं हम अतिपरवलय का समीकरण की। अतिपरवलय का समीकरण क्या होता है। अब देखिए अतिपरवलय जो हमारे दो तरीके से बन सकते हैं, एक तो एक्स अक्ष के अनुदिश होता है और दूसरा आपका वाई अक्ष के अनुदिश होता है। एक्स अक्ष के अनुदिश और वाई अक्ष के अनुदिश की पहचान क्या होती है कि आपकी जो समीकरणें होंगी उस समीकरण में जब एक्स आपका धनात्मक रहेगा, एक्स अपॉन ए स्क्वायर जब आपका धनात्मक रहेगा तब ये एक्स अक्ष के अनुदिश होगी, और जब ये वाई अक्ष के अनुदिश रहेगा तो ऐसी कंडीशन में आपका वाई वाली जो टर्म है वो धनात्मक होगी और एक्स वाली टर्म आपकी ऋणात्मक होगी। ये आपको ध्यान रखना है। एक्स अक्ष के अनुदिश में जो आपका नाभियां होंगी वो plus minus C comma zero में आएंगी, और जो वाई अक्ष के अनुदिश होगा तो सिंपल सी बात है भाई वाई अक्ष पे है तो zero comma plus minus C होगा। यहाँ पे बात करें इसके शीर्ष के, तो शीर्ष जो होंगे वो plus minus a comma zero रहेगा एक्स अक्ष में, और वाई अक्ष में आपका zero comma plus minus a रहेगा। सिमिलरली लेटस रेक्टम की बात करें, नाभिलंब की जीवा की बात करें तो नाभिलंब का जीवा हमेशा समान रहता है दोनों में ही, और नाभिलंब जो जी, नाभिलंब जीवा जो होता है वो आपका हमेशा फिक्स रहता है दो बी स्क्वायर अपॉन ए से। ये इसका नाभिलंब जीवा होता है, ये आपको याद रखना है। फिर अगला जो आपको पॉइंट याद रखना है वो याद रखना है इसकी एंट्रसिटी, उत्केंद्रता। तो जो उत्केंद्रता होती है इसकी वो हमेशा की तरह इसमें क्या रहता है, ई बराबर सी अपॉन ए, उत्केंद्रता जो है ई बराबर सी अपॉन ए होता है, क्योंकि यहाँ पे जो इसका सी होता है ना वो हमेशा इन दोनों प्रस्थ से बड़ा रहता है, जो सी है वो ग्रेटर रहता है किससे, ए से, तो इसकी उत्केंद्रता हम सी अपॉन ए लगाते हैं। और यही सब चीज़ें आपके पेपर में पूछी जाती है, इसका शीर्ष के निर्देशांक क्या हैं, इसके नाभियों के निर्देशांक क्या हैं, इसका नाभिलंब क्या है, इसकी उत्केंद्रता तक क्या है, यही सब चीज़ें आपको पूछी जाएंगी। या तो आपको समीकरण निकालने के लिए देगा या फिर समीकरण दे देगा, उनसे आपको ये सब चीज़ें पूछ लेंगे कि ये कौन से अक्ष पे बना हुआ है। और बस आपका इतना ही, बस आपका इतना सा ही अतिपरवलय है। इतना अगर आप लोग अच्छे से कर लोगे तो मैं हंड्रेड परसेंट की गारंटी दे रहा हूँ अतिपरवलय में कोई भी चीज़ आपकी गलत नहीं जाएगी। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।